हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 010 का Unit-8 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे क्या टॉपिक बनेगा, किस तरह के टॉपिक्स बनेंगे, क्वेश्चंस क्या रहेंगे, क्वेश्चंस के पैटर्न क्या रहेंगे, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है आप सभी Students के लिए। आपका syllabus ईजिली कवर कर पाओगे अपना इसको वीडियो को देखकर। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यूनिट को हम अपने। दोस्तों, इस यूनिट के अंदर हम बात करेंगे औपनिवेशिक नगर 2 के बारे में। इससे पहले का जो यूनिट था जिसके अंदर हमने बात किया कि औपनिवेशिक काल में नगर व्यवस्था किस प्रकार का था, हमने पहले सेगमेंट में पढ़ चुके हैं। दूसरे सेगमेंट में बात करने की आगे किस तरह की रही सेगमेंट, किस तरह का नगर व्यवस्था रहा, उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अब देखो, पहले वाले में क्या था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, उससे पहले तक की नगर व्यवस्था के बारे में पढ़ा कि नॉर्मल अंग्रेज रह रहे थे फ्री से, मजे से, आजाद से रह रहे थे। पर जैसे ही अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह हुआ, प्रथम आज़ादी संग्राम हुआ, तो उसके बाद अंग्रेजों के मन में डर आया कि यार कहीं दोबारा अगर हुआ तो हमारे जान पे बन सकती है। तो उन्होंने क्या किया, अपने नगरों के अंदर में किलाबंदी करना स्टार्ट कर दिया। नगरों को अंदर में किलाबंदी करना स्टार्ट किया, बांटना शुरू किया, शहरों को श्वेत अश्वेत में बांटना शुरू किया। अब यहाँ पे हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 37, जो हमारा पहला चैप्टर है इस यूनिट का, जिसके अंदर हम बात करते हैं औपनिवेशिक भारत में आधुनिक एवं नगर, ठीक, आधुनिकता एवं नगर। अब देखो यहाँ पे ना नगर नियोजन व्यवस्था लेकर आई गई, ठीक है, नगर, नगर नियोजन व्यवस्था, नियो, नगर नियोजन व्यवस्था क्या मतलब, एक प्रॉपर प्लानिंग के थ्रू नगरों का निर्माण किया जाने लगा। प्रॉपर प्लानिंग के थ्रू नगरों का निर्माण करने का रीजन क्या था कि अब देखो अठारह सौ सत्तावन या फिर उससे के पहले और आगे पीछे का जो समय था, उस समय के दौरान में क्या हुआ, भारत के अंदर में महामारी फैल गई, ठीक है, महामारी फैली, प्लेग जैसी बीमारियां फैल गई, ठीक है। उसके बाद में भारत की जो मलिन बस्तियां थी, जो गंदी बस्तियां थी, उसके अंदर में बीमारी का सबसे ज़्यादा खतरा था। तो अंग्रेजों को डर था कि यार अगर ये पूरे में फैला तो बड़ा नुकसान हो जाएगा, बड़ी चीज़ें लॉस होंगी, ठीक है, तो इस तरीके से हम भी मर सकते हैं। तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले तो जो मलिन बस्तियां थी उसको भारतीय बस्तियों में बदल दिया, ठीक है, वहाँ पे लोगों के लिए अच्छे से निर्माण किया गया। जो पतली गलियां थी, सकरी गलियां थी, उसको चौड़ी गलियों में बनाया बदला गया, ठीक है, तो अच्छे से घरों को निर्माण किया गया, अच्छे से रहने की जगह दी गई, ठीक है, सो मतलब पानी की व्यवस्था की गई। तो वो सारी चीज़ें अंग्रेजों के द्वारा किया जाने लगा। और नगर नियोजन व्यवस्था के तहत में क्या हुआ कि भारतीयों को एक तरफ रखा गया, अंग्रेजों को एक तरफ रखा गया, श्वेत और अश्वेत करके कॉलोनियों का विभाजन किया गया, ठीक है, किलेबंदी की गई अपनी सुरक्षा के लिए। तो इस तरह से अलग अलग तरह की चीज़ें और प्रॉपर प्लानिंग के थ्रू कि एक नगर के अंदर में किस चीज़ की जरूरत है, किस तरह से चीज़ें रहनी चाहिए, उस प्लानिंग के थ्रू उन चीज़ों को किया गया। और इन सब का रीज़न भी एक देखने के लिए मिलता है कि जो पूरा टाइम था औद्योगिकरण का टाइम था, तो औद्योगिकरण से टाइम से मॉडर्नाइजेशन का टाइम था, तो उसके कारण से आधुनिकता भी देखने के लिए मिलती है कि किस तरह से नए चीज़ों का उपयोग किया जा रहा था, ठीक है। और साथ साथ में यहाँ पे हमें क्या देखने के लिए मिलता है कि नौकरशाही व्यवस्था का भी आगमन हो चुका था यहाँ पर, तो नौकरशाही व्यवस्था के कारण से और चीज़ें सुटेबल तरीके से अच्छे से लागू किया जा रहा था, ठीक है। तो किस तरह से नगर रहा, आधुनिकता, नगर नियोजन व्यवस्था किस तरह से रहा औपनिवेशिक काल के अंदर में, भारत के अंदर में, तो वो आएगा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप उसको थोड़ा सा अच्छे से स्टडी करोगे और अच्छे से लिख सकते हो।
अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 38, जहां पे हम बात करते हैं ब्रिटिश शासन के अधीन भारत के नगर नियोजन। अब देखो अंग्रेजों के टाइम पीरियड पे जब अंग्रेज थे भारत के अंदर में, उस टाइम पे नगर नियोजन व्यवस्था किस प्रकार का था, वापस से सेम ही क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट थोड़ा बहुत अंतर, ठीक है। तो देखो नगर नियोजन अधिनियम की हम बात करें कि कौन सा अधिनियम पास किया गया अंग्रेजों के थ्रू, तो 1915 के अंदर में बॉम्बे नगर नियोजन अधिनियम, बॉम्बे टाउन प्लानिंग का पास किया गया, ठीक है। बॉम्बे का टाउन प्लानिंग, बॉम्बे को किस तरह से बनाया जाए उसके टाउन प्लानिंग का कमीशन पास किया गया। आपको पता होगा बॉम्बे जो आज के समय मुंबई है वो ऐसे ही नहीं था कि एक जगह छोटा सा, वो सात छोटे छोटे द्वीपों को मिलाकर एक बड़ा शहर बनाया गया, ठीक है। सात छोटे छोटे द्वीप समूह जो पानी में तैर रहे होते हैं ना द्वीप, उनको मिलाकर एक बॉम्बे तैयार किया गया, ठीक है। तो किस तरह से तैयार हुआ, क्या चीज़ रहा, वो आपको इस वाले चालीसवें चैप्टर के अंदर में भी पढ़ना है, चालीसवें चैप्टर के अंदर में अच्छे से पढ़ोगे। बट नॉर्मली बॉम्बे को तैयार करने के लिए क्या किया गया, एक proper Bombay town planning act pass किया गया 1915 के अंदर में। उसी तरीके से अलग अलग जगह पे कोलकाता के लिए भी था, ठीक है, मद्रास के लिए भी था। तो किस तरह से उनको पास किया गया, किस तरह से उनको बनाया गया, किस तरह से उससे उन पर वर्क किया गया, क्या क्या चीज़ें की गई, ठीक है। जैसे सफाई के लिए अलग विशेष ध्यान रखा गया, नगरों के अंदर में सफाई का विशेष ध्यान रखकर उसको साफ सफाई करवाना, ठीक है, नगरों को जोड़े रखना, कानून व्यवस्था बनाए रखना, तो उन सभी चीज़ों के लिए यहाँ पे एक एक्ट पास किया गया। तो किस तरह से रहा वो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 39, जहां पे हम बात करते हैं उत्तर औपनिवेशिक नगर की दशा। जो उत्तर औपनिवेशिक काल के अंदर में नगरों की दशा क्या थी, ये इस पूरे टाइम पीरियड के अंदर में ये समझ लीजिए कि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस का टाइम पीरियड है और उन्नीस सौ टाइम पीरियड उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में भारत अपनी आज़ादी के एकदम बहुत करीब है, आज़ाद होने वाला है, आज़ाद हो चुका है। तो सबसे पहले तो ये आता है कि विभाजन संकट आती है भारत के सामने में। विभाजन संकट के अंदर में क्या होता है कि विभाजन हो चुका है भारत और पाकिस्तान का, और उसके साथ में ही जो लोग पहले से सुटेबल एक जगह रह रहे थे, जो पाकिस्तान में रहते अब उनको भाग कर भारत आना है, भारत वाले को पाकिस्तान जाना है, तो किस तरीके से उनको अरेंजमेंट की जाना है, क्या करना है, किस तरह से नगर व्यवस्था पूरी बिगड़ गई, ठीक है, उनके लिए क्या चीज़ें की जाएगी, तो वो सारा कुछ यहाँ पे आता है कि किस तरह से उत्तर औपनिवेशिक काल में जब वहाँ पे खत्म होने वाला था औपनिवेशिक काल, तो उस टाइम पीरियड पे क्या रहा नगरों की व्यवस्था, वो आ जाती है। दूसरा ये भी रहता है कि एक क्वेश्चन ये आता है कि ये तो टाइम पीरियड, उस टाइम पीरियड के अंदर में और स्वतंत्रता के पश्चात हमें आज़ादी मिल गई, उन्नीस सौ सैंतालीस की आज़ादी मिल गई, उसके बाद में नगरीय दबाव क्या पड़ा, ठीक है, जो लोग रह रहे थे उन नगरों के ऊपर में दबाव क्या पड़ा। नगरों के ऊपर दबाव कहने का मतलब क्या, जिस नगर की जो कैपेसिटी थी कि हज़ार लोगों को वो रख सकता है, वो वहाँ पे ऑलमोस्ट पच्चीस सौ लोग रह रहे, क्योंकि पंद्रह सौ लोग तो पाकिस्तान से भी आ गए, तो उस पच्चीस सौ लोगों को कैसे एडजस्ट किया गया, पंद्रह सौ लोग जो एक्स्ट्रा आए उनको कैसे पच्चीस सौ लोगों के साथ एडजस्ट किया गया टोटल नंबर को, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं कि नगरों का दबाव क्या पड़ा, किस तरह का दबाव रहा नगरों के ऊपर में, तो वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। अगला जो चैप्टर आता है चैप्टर नंबर फोर्टी, जहाँ पे हम बात करते हैं बम्बई एक अध्ययन, ठीक है। तो बम्बई किस तरह से बना, आज के समय में हम देखते हैं बम्बई को इतना बड़ा शहर है, आर्थिक कैपिटल के तौर पे हम जाना जाता है भारत का।
तो बम्बई किस तरह से बम्बई बना उसके बारे में बात करेंगे। तो टोटल सात द्वीपों को मिलाकर बम्बई को बनाया गया, ठीक है। वहाँ पे श्रमिक जो उद्योग था, मतलब श्रमिक उद्योग मान लो, वहाँ पे बहुत ज़्यादा लेबर वर्क मौजूद थी, लेबर फोर्स मौजूद था, ठीक है। बहुत ज़्यादा तेज़ी से विकसित हुआ। रीज़न ये था कि वो तटीय क्षेत्र में था, तो जिसके कारण से क्या था, वहाँ पे आने जाने का साधन अच्छा था, ठीक है। और जो नाव वाव के जरिए व्यापार करने के लिए अलग अलग जगह से लोग आने लगे, तो उसके कारण से बहुत ज़्यादा विकसित हुआ। सूरत के निकट था तो सूरत पहले से ही विकसित था, तो उसके कारण से बम्बई पे भी इम्पैक्ट पड़ा, पर आज कहीं ज़्यादा विकसित है बम्बई सूरत के मुकाबले। तो किस तरह से चीज़ें रहीं वो आप यहाँ पर बम्बई के बारे में बताओगे। लेकिन दोस्तों आप सभी Students के लिए एक सजेशन भी रहेगा यहाँ पर, अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, तो हमारे The E Nub चैनल के ऊपर में सभी MA History के सब्जेक्ट की, चाहे एम एच आई वन से लेकर एम एच आई जीरो टेन तक का आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस मिल जाएंगी, लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो मिल जाएगी, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो मिल जाएगी। इनसे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है आपके नंबर को गेन करने में। डिस्क्रिप्शन के अंदर में सभी जो प्लेलिस्ट है उनकी वीडियो वो लिंक दी हुई है, तो वहाँ से जाके देख सकते हैं, आपके लिए यूजफुल होने वाली है। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.